हेलो दोस्तों, आप लोगों को मेरे चैनल गुलाब STUDY CLASSES में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग Biology के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो परीक्षा में बार-बार पूछे जा चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका प्रश्न है, पत्तियों की हरिमहीनता किसकी कमी से होता है? पत्तियों की हरिमहीनता किसकी कमी से होता है? मैग्नीशियम, मोलिब्डेनम या फिर कैल्शियम या फिर ये सभी। बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका right answer option number A magnesium. ठीक है, मैग्नीशियम इसका सही उत्तर होगा। आपका दूसरा प्रश्न है, वाष्पोत्सर्जन होता है जड़ों से, सभी वायवीय भागों से या फिर तनों से या फिर पत्तियों से। तो बताओ दोस्तों, वाष्पो वाष्पोत्सर्जन होता है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सभी वायवीय भागों से। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, वाष्पोत्सर्जन मापी यंत्र कौन सा है? ठीक है, क्लाइनोमीटर है, पोटोमीटर है, हाइग्रोमीटर है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों बताओ? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है पोटोमीटर। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है? पत्ती, तना, जड़, पूरा पौधा। ठीक है, पत्ती, जड़, तना, पूरा पौधा किसमें होता है दोस्तों बताओ? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी पूरा पौधा, पूरा पौधा इसका सही उत्तर है। आपका अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में निम्नलिखित में से कौन आवश्यक है? सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर ये सभी। तो बताओ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में निम्नलिखित में से कौन आवश्यक है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी ये सभी, सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल और कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है दोस्तों, अब अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में निम्नलिखित में से क्या बाहर निकलता है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, क्लोरीन या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। बताओ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में निम्नलिखित में से क्या बाहर निकलता है? तो इसका सही उत्तर होगा option number A oxygen, oxygen इसका सही उत्तर होगा। आपका अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कब हो, होता है? है ना, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कब होता है? केवल रात में, केवल दिन में, दिन और रात में, दिन में और रात में। ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर बताओ दोस्तों क्या है? तब इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी केवल दिन में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होता है।
अगला प्रश्न है, श्वसन मापन यंत्र क्या कहलाता है? ऑटोमीटर, रेस्पिरोमीटर, पोटोमीटर या फिर हाइग्रोमीटर। तो श्वसन मापन यंत्र क्या कहलाता है? इसका सही उत्तर बताओ। तो इसका सही उत्तर है option number B, respirometer. Respirometer इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और इनमें से कोई नहीं। तो बताओ दोस्तों, प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? तो इसका सही उत्तर है option number B, oxygen. Oxygen इस प्रश्न का सही उत्तर है। आपका अगला प्रश्न है, फल पकाने का हार्मोन्स कौन सा है? एथिलीन, ऑक्सीन, जिबरेलिन या फिर ये सभी। बताओ फल पकाने का हार्मोन्स कौन सा है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। इसका सही उत्तर है इथिलीन। इथिलीन जो होता है वो फल पकाने का हार्मोन्स होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए आवश्यक नहीं है। तो कौन आवश्यक नहीं है? नाइट्रोजन, सोडियम, कैल्शियम या फिर फास्फोरस। तो बताओ दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, सोडियम, जो कि पौधों की लंबाई के वृद्धि के लिए आवश्यक नहीं है, सोडियम, ठीक है। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मुक्त होने वाली ऑक्सीजन कहाँ से आती है? वायुमंडल से या फिर जल से या फिर कार्बन डाइऑक्साइड या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बताओ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मुक्त होने वाली ऑक्सीजन कहाँ से आती है? तो बताओ इसका क्या आंसर होगा? इसका right answer option number B, जल। जल इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, वह यंत्र जिसके द्वारा तने की वृद्धि दर सही रूप से मापी जाती है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर होगा क्या होगा बताओ? फोटोमीटर होगा, ऑटोमीटर होगा, फिर ऑक्सीजनोमीटर होगा या फिर रेस्पिरोमीटर होगा। तो इसका सही उत्तर है सी, ऑक्सीजनोमीटर है, ठीक है दोस्तों। अब अगला प्रश्न है, पेड़ों की पत्तियों में पाए जाने वाला हरा पदार्थ क्या कहलाता है? तो हरा पदार्थ क्या कहलाता है जो कि पौधों पेड़ों की पत्तियों में पाया जाता है, ठीक है। तो नाइट्रोजन है, क्लोरोफिल है, हीमोग्लोबिन है या फिर कैल्शियम। तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों बताओ? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, क्लोरोफिल, ठीक है दोस्तों, क्लोरोफिल इस प्रश्न का सही उत्तर है। अब अगला प्रश्न है, पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक कौन है? जीवाणु, फफूंदी, प्रोटोजोआ या फिर विषाणु। पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक कौन है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बताओ इसका सही उत्तर कमेंट बॉक्स में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, फफूंदी। फफूंदी इस प्रश्न का सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, पेड़ व पौधों, पेड़ व पौधे का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? बताओ दोस्तों, इसका सही उत्तर क्या होगा? पेड़ व पौधे का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? इसका सही उत्तर है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस इसका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन्स बौने पौधों को लंबा कर देता है तथा फूल बनने में भी मदद करता है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों बताओ इन ऑप्शन में से। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी जिबरेलिन। जिबरेलिन इसका सही उत्तर है दोस्तों। आपका अगला प्रश्न है, छुई मुई की पत्ती में गति होती है। तो छुई मुई की पत्ती में क्या गति होती है दोस्तों? इन प्रश्नों में से चार ऑप्शन में से कौन सा उत्तर सही होगा बताओ। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी कंपनुकुचन। कंपनुकुचन इसका सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, खैरा रोग किस फसल से संबंधित है? धान, गन्ना, ज्वार या फिर मूंगफली। जो खैरा रोग जो होता है वह किस फसल से संबंधित है? ऑप्शन में दिया है धान, गन्ना, ज्वार और मूंगफली। बताओ दोस्तों इसका सही उत्तर। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी गन्ना। गन्ना इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। आपका इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, खैरा रोग किसके कारण होता है? विषाणु के कारण, जस्ता की कमी के कारण, जीवाणु के कारण या फिर ये सभी। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, खैरा रोग किसके कारण होता है? इसका सही उत्तर बताओ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी जस्ता की कमी के कारण खैरा रोग होता है दोस्तों। यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।